जियो की तरफ से ढेर सारा प्यार। ये है जियो का मॉडल 541 JMR। Video start करें। आप देख रहे हैं BR Tech Films. Amazing tech videos पाने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए। BR Tech Films में आपका स्वागत है। आप भी जियो की स्पीड से अगर परेशान हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाली है। ये जियो का personal hotspot है। 2419 यहाँ प्राइस लिखी है, लेकिन मिल जाएगा आपको ये 999 में। जियो की सिम इसमें काम करती है। अब jiofi के बारे में तो आप बहुत लोग अच्छे से जानते हैं, लेकिन jiofi के इतने सारे मॉडल्स मार्केट में अवेलेबल हैं, समझ ही नहीं आता कौन सा लें, कौन सा बेस्ट रहेगा, किस में अच्छी स्पीड मिलेगी। और मोबाइल से ज़्यादा अच्छी स्पीड मिलती है उसी एरिया में जिस एरिया में आप मोबाइल यूज़ करते हैं, jiofi में ज़्यादा स्पीड मिलती है। आज की डेट में इंटरनेट इतना इंपॉर्टेंट है कि अगर इंटरनेट की स्पीड कम है तो बहुत सारी परेशानियां होती हैं, क्योंकि ऑफिस हो, घर हो, एंटरटेनमेंट की बात हो, पर्सनल टाइम स्पेंड करने की बात हो या आपका इंपॉर्टेंट काम हो, इंटरनेट हर जगह एक इम्पॉर्टेंट रोल निभाता है। तो वहाँ पे जहाँ पे आपके मोबाइल पे जियो के नेटवर्क में प्रॉब्लम होती है ज़्यादातर, वहाँ पे jiofi थोड़ा बेहतर काम करता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि मोबाइल में जब आप जियो की सिम यूज़ करते हैं तो बैकग्राउंड में इतनी सारी ऐप्स रनिंग में होती हैं, वो इंटरनेट को कंज्यूम करती रहती है और आपकी डेटा स्पीड जो है वो लो हो जाती है। लेकिन अगर आप एक स्पेशल jiofi राउटर लेते हैं जिसमें सिर्फ वाईफाई के लिए ही जिसको बनाया गया है, तो आपको स्पीड थोड़ी बेहतर मिलती है, क्योंकि इस डिवाइस का काम सिर्फ और सिर्फ आपको इंटरनेट प्रोवाइड करना है। ये है jiofi 3। तो इस तरह से है, छोटा सा है, रिचार्जेबल बैटरी इसमें लगती है। यहाँ पे आपको दो बटन्स मिल जाएंगे, एक पावर ऑन का, एक WPS का बटन। सामने एक छोटा सा डिस्प्ले मिलेगा जिसमें आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी बैटरी की, सिग्नल की और इसकी वाईफाई कनेक्टिविटी की। ये है इसका charging port, micro USB cable साथ में लगती है, चार्जर इसके साथ में ही मिलता है इस बॉक्स में। और यहाँ पे jiofi 3 जो है, अभी तक मैंने बहुत jiofi तो मैंने काफ़ी यूज़ किए हैं, लेकिन jiofi 3 की स्पीड मुझे अभी तक जो है बेहतर लगी है, बैटरी परफॉर्मेंस अच्छी लगी है। तो अगर आप jiofi लेने का सोच रहे हैं, अगर आपके एरिया में जियो का सिग्नल सही आता है लेकिन स्पीड कंजेशन के कारण जो है स्पीड कम मिलती है बहुत सारे समय पे, तो वहाँ पे आपको स्पीड में डेफिनेटली एक बूस्ट मिलेगा अगर आप jiofi यूज़ करते हैं। 999 इसकी प्राइस है, जियो के स्टोर से मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में भी मैंने इसका लिंक दिया है अगर आप इसे ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो। पावर अडेप्टर जो इसके साथ में मिलता है वो मिलता है 5 वोल्ट 1 एम्पियर वाला। बैटरी इसमें मिलती है 2600 mAh की। और जो jiofi है इसके ऊपर लिखा है डिज़ाइंड इन इंडिया, बैटरी के ऊपर लिखा है मेड इन चाइना, और जो इसका पूरा जो पैकेजिंग बॉक्स है उस पर लिखा है मेड इन वियतनाम। तो लगता है पूरा एशिया की सैर कर रहा है jiofi।
तो jiofi अगर आप लेने की सोच रहे हैं तो jiofi में ये जो jiofi 3 आता है, ये वाला मॉडल, इसमें स्पीड आपको डेफिनेटली बेहतर मिलेगी, परफॉर्मेंस इसकी अच्छी है। इसमें आप सिम कार्ड लगा सकते हैं जियो का अगर आपके पास है तो, नहीं तो नया सिम ले सकते हैं, जैसे मैंने एक अलग से नया सिम लिया है। तो यहाँ पे जो है इसमें नैनो सिम लगेगी लेफ़्ट साइड में। तो यहाँ पे नैनो सिम जब आप लगाएंगे तो आपको उसको हल्का सा अंदर पुश करना होगा। प्लस आप इस पर मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं राइट साइड में। तो दो पोर्ट्स यहाँ पे दे रखे हैं। ये लेफ्ट साइड वाला जो एरिया है यहाँ पे आपको सिर्फ जियो की सिम लगानी है, इसको अंदर अच्छे से पुश करना है, बैटरी लगानी है, इसको पावर ऑन करना है और आपका personal hotspot जो है वो रेडी हो गया। इसका जो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है वो आपको बॉक्स पे मिल जाएगा, बाद में आप इसका पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे तीन इंडिकेटर्स आपको मिलते हैं, बैटरी के, सिग्नल के और वाईफाई कनेक्टिविटी के। जो फर्स्ट वाला है वो बैटरी का है, रेड हो रखी है इसका मतलब बैटरी डाउन है, ब्लू होगी तो मतलब बैटरी नॉर्मल है, और जब वो ग्रीन हो जाएगी तो यानी बैटरी फुली चार्ज है। सिग्नल बार्स अगर ब्लू हैं तो यानी सिग्नल नहीं है। तो आप इसमें अपनी एग्जिस्टिंग जियो सिम भी लगा सकते हैं, आपको डेफिनेटली आपको जो स्पीड है उसमें थोड़ा सा फ़र्क मिलेगा। ग्रीन सिग्नल होने का मतलब है यहाँ पे सिग्नल स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी है और मैंने भी ये नोटिस किया है कि मोबाइल से ज़्यादा अच्छी स्पीड मुझे मिल रही है jiofi 3 पे। और बेस्ट बात यह है कि आप इसमें 31 डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं। 31 डिवाइसेस पे आप वाईफाई जो है इसके थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। मैं एंड्रॉयड टीवी वगैरह यूज़ करता हूँ, स्मार्ट चीज़ें यूज़ करता हूँ, तो वहाँ पे मुझे इस personal hotspot की वजह से जो है स्पीड में काफ़ी फ़र्क देखने को मिला है। मिलते हैं अगले वीडियो में, डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक।